Hey guys, welcome to hashtag Singh. तो झुंड के बाद में एक और ऐसी मूवी आ रही है जो कि एक सीरियस सिनेमा है, जिसमें डायरेक्टर ने ऑलरेडी अपने आप को एक बार प्रूव कर दिया है विद the Tashkent files. अभी आ रही है उनकी the Kashmir files जो कि कश्मीरी पंडितों पे आधारित है। तो कुछ मूवीज़ है जो इस टॉपिक को टच करती है, मगर किसी ने भी आज तक इस टॉपिक को एकदम अनबायस्डली टच नहीं किया है। या तो ये कोई मूवी के बैकग्राउंड के अंदर चलता है मगर कोर टॉपिक कभी नहीं रहा है। मगर इस मूवी के अंदर ये कोर टॉपिक है। इसका ट्रेलर मैंने हाल ही में देखा and I would like to say कि भाई ट्रेलर जो है टॉप नॉच है, ये इमेंस क्यूरोसिटी जगाता है मूवी देखने के अंदर। तो इसके अंदर जो स्टार कास्ट है उसमें मिथुन दा, अनुपम खेर, darshan kumar और pallavi joshi है। तो ये जो कास्ट है वो एकदम फ्रेश है एंड यूनिक है। तो हमको पता है कि भाई मिथुन दा की कैपेबिलिटीज़ क्या है, अनुपम खेर की कैपेबिलिटीज़ क्या है, pallavi joshi बहुत टाइम बाद हमें दिखने वाली हैं, तो that is refreshing. And उनमें ज़रा भी चेंज नहीं आया, मतलब इस जब इससे पहले देखते थे उनको तो कंसिडरिंग इतने टाइम बाद वो आ रही हैं, डेफिनेटली ज़्यादा फ़र्क नहीं पता चलता है एंड इंस्टेंटली आप pallavi joshi को रिकग्नाइज़ कर लेते हैं। On the other hand Darshan Kumar, उनको कुछ हिट्स एंड मिसेस मिले हैं, कुछ गलत रोल्स किए हैं उन्होंने, लेकिन जहाँ पे भी उनको अच्छे रोल मिले हैं उन्होंने जादू किया है। तो ये मूवी भी देर आर ग्रेट चांसेस के darshan kumar इसमें भी जादू करे along with the entire cast including Mithun da and Anupam Kher. तो ये जिस तरीके का ट्रेलर एक आया है बहुत ही ग्रिपिंग है, स्टोरी जो है वो एकदम हार्ड हिटिंग है, लोगों के अंदर बहुत उत्साह है इसको लेके, लेकिन that is on the lower side. ये टकरा रही है राधे श्याम के साथ में, मगर Radhe Shyam is a totally masala film, एकदम हाई बजट है और Kashmir Files टोटली ऑपोजिट है। तो उस हिसाब से जो Kashmir Files है उसका भी एक अलग टारगेट मार्केट है, जबकि राधे श्याम का अलग टारगेट मार्केट है। मगर क्या ये मूवी ताशकंद फाइल्स जितनी सक्सेसफुल होगी? वेल वो तो टाइम ही बताएगा, क्योंकि ताशकंद फाइल्स की भी ओपनिंग बहुत स्लो थी, मगर इवेंचुअली उसने होल्ड ऑन किया और बहुत ही कम बजट में बनाने के uh, कारण वो मूवी हिट साबित हुई। तो Kashmir Files भी अगर अपने आप को अच्छी तरह होल्ड कर सके, because already जो है राधे श्याम के साथ इसकी एक जो है हेड ऑन कॉम्बैट है, उसके बाद में आ रही है बच्चन पांडे जो कि अगेन एक मसाला एंटरटेनर है, उसके बाद आ रही है आर आर आर। तो ब्रीदिंग स्पेस तो है नहीं Kashmir Files के लिए, मगर होपफुली ये बार लोग प्रेफर करेंगे थिएटर्स में जाना। अनलाइक जब झुंड रिलीज़ हुई थी तो लोगों ने थिएटर में जाना जो है सही नहीं समझा and that is the reason why एक अच्छी मूवी उनके हाथ से छूट गई। तो आई रिक्वेस्ट के Kashmir Files आप डेफिनेटली निकलिए बाहर देखने के लिए, क्योंकि ऐसी मूवीज़ हैं, ऐसे डायरेक्टर्स हैं, uh, नागराज मंजुले और Vivek Agnihotri जैसे जो कुछ अलग करने की कोशिश करते हैं, इनको सपोर्ट करना चाहिए। एंड ऑफ कोर्स राधे श्याम जैसी मूवीज़ भी देखनी चाहिए हमको, ये मसाला एंटरटेनर मूवीज़ है, लेकिन जो एक्चुअल जो बोलते हैं ना एक सब्सटेंस वाली मूवीज़ जब आती हैं, कुछ अच्छे कंटेंट वाली मूवीज़ आती है, तो आप सिर्फ ओटीटी तक ही सीमित मत रहिए। अगर खाली ओटीटी पे आप ऐसी मूवीज़ देखेंगे तो आपको बड़े पर्दे पर ऐसी मूवीज़ देखने नहीं मिलेंगी। तो दोस्तों I hope so आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching guys, देखते रहिए।